एक बार फिर से आप सभी का हमारे Mantra group of institution के चैनल पर स्वागत है। जैसा कि आज हम पढ़ने वाले हैं कवि रसखान, क्या है कवि रसखान की कविता एवं उनके परिचय के बारे में। तो सबसे पहले रसखान के जीवन परिचय के बारे में जानते हैं कि रसखान जी क्या थे। यह बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे कुछ सवाल भी आए हैं, उन सवाल का भी मैंने इस जीवन परिचय में जिक्र किया है। तो देखिए रसखान जी, जो रसखान जी हैं उनके जीवन के बारे में हमें सही से सूचना उपलब्ध नहीं है, पर उनकी पुस्तक एक रचना है प्रेम वाटिका, जो 1610 में लिखी गई होगी। तो उसके माध्यम से हमें रसखान जी के बारे में कुछ पता चला है। जैसे इनका जन्म क्या था, इनका जन्म दिल्ली के पठान राजा राजवंश में हुआ था। मतलब क्या था, जो रसखान थे यह समुदाय से क्या थे, मुसलमान थे। इनका जो जन्म हुआ था ये एक मुस्लिम परिवार में हुआ था। कहता है दिल्ली में, कहता है दिल्लो दिल्ली में मुगलों के आक्रमण के बाद, कहता है दिल्ली में मुगलों के आक्रमण के बाद रसखान जी ने ब्रज ब्रज आ गए और श्री कृष्ण की भक्ति में तालीन हो गए। मतलब तालीन मतलब होता है क्या है कि तन मन धन से एकदम से लीन हो जाना। वो पूरा जीवन कृष्ण की भक्ति में क्या किए थे, लगा दिए थे। कहता है रसखान जी जहांगीर के, रसखान जी जो थे वो जहांगीर के समकालीन थे। मतलब क्या है, जहांगीर के समय में वो लेखन कार्य करते थे। मतलब जहांगीर के राजकाल में वो क्या करते थे, रचना करते थे। इन्हें एक इम्पोर्टेंट जो चीज़ है जो आपके लिए बड़ा इम्पोर्टेंट है, कहता है पूछेगा पुष्टि मार्ग की शिक्षा किसने दी थी, तो याद होना चाहिए आपको। कहता है इन्होंने गोस्वामी बिल, कहता है बिला, इन्हें गोस्वामी विट्ठलनाथ, क्या है, विट्ठलनाथ ने पुष्टि मार्ग की शिक्षा दी थी। आपसे एग्जाम में पूछा है। यह बात, यह बात दो सौ बावन वैष्णव, कहता है यह जो बात है कि इन्हें पृष्ठ मार्ग की, पृष्ठ मार्ग शिक्षा किसने दी थी, तो यह बात है क्या दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता से पता चलती है कि अगर देखिएगा तो रसखान जी के बारे में कि इनको पृष्ठ, पृष्ठ मार्ग की शिक्षा किसने दी थी, तो यह बात किसके माध्यम से पता चला हमें, तो यह बात हमें दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता से पता चला है, जिन्हें किन्हें शिक्षा दी थी, तो देखेंगे तो गोस्वामी गो, गोस्वामी है आपके क्या है, इनकी प्रत्येक पंक्ति को समझेंगे कि रसखान जी ने इन पूरी पंक्तियों में रसखान जी ने क्या है, एक राधा के माध्यम से अपनी बातों को रखा है।
कविताओं में।
ऐसा नहीं है कि इन पंक्तियों में मतलब रसखान जी श्री कृष्ण के बारे में करे, वो क्या है कि एक्चुअल में क्या है कि वो राधा कह रही है और उसकी जो भाषा है उन्होंने रसखान जी ने अपने माध्यम से कहा है।
अब सबसे बड़ा जो लाइन है कहता है प्रेम अयनी श्री राधिका। प्रेम अयानी, अयानी मतलब क्या होता है? खजाना। क्या है प्रेम अयानी का मतलब क्या है? खजाना। मतलब प्रेम की ख-, जो प्रेम का जो खजाना है वो कौन है? राधा है। जो प्रेम का जो वास्तविक खजाना है वो राधा है। तो अब आके कहते हैं प्रेम अयनी श्री राधिका प्रेम वरण नंद नंद। मतलब प्रेम की खजाना क्या है? राधा है। और वह प्रेम का जो रंग है, कहता है जो प्रेम का जो रंग है, जो रूप है, वह नंद के नंद है। नंद के नंद किनको कहा जाता है? तो श्री कृष्ण को कहा जाता है। अर्थात वो कौन है? श्री कृष्ण है। आपसे एक सवाल पूछता है कि प्रेम वरण से क्या अर्थ है? तो प्रेम वरण का अर्थ क्या है कि जब कोई कहता है कि जो कोई प्रेम के रंग में, कहता है जो कोई प्रेम के रंग में रंगता है या प्रेम की गहराइयों में उतरता है तभी उसे क्या है, प्रेम की समझ होती है। ऐसे व्यक्ति को अगर प्रेम, अगर जो प्रेम के शरण में नहीं गया है या प्रेम के रंग में नहीं रंगा है, वह प्रेम को नहीं समझ सकता है। कहता है उसी को क्या कहें, इसे प्रेम वरण कहें। अर्थात कि प्रेम के रंग में रंगा कोई भी प्रेमी को प्रेमी कहता है प्रेम की गहराई को क्या है, समझ सकता है। अगर जिसने भी प्रेम के रंग को नहीं रंगा है वह क्या है कि उसे महसूस या उसे अनुभव नहीं हो पाया है। इसी को ही क्या कहा है, प्रेम वरण कहा है। अब दूसरी पंक्ति है प्रेम वाटिका के दो माली माली मालिन। मतलब इन पंक्तियों में क्या कर रहे हैं कि, कि प्रेम के जो बगीचा है, जो प्रेम का जो उपवन है, उसमें राधा और कृष्ण क्या है, राधा और कृष्ण क्या है, माली और माली, मतलब क्या है कि उनकी देख रेख करने वाले हैं। अर्थात कि जो फूलों की सिंचाई करने वाले हैं, उनके बारे में देखने वाले हैं, जो प्रेम की वाटिका है उसके असल में कृष्ण और राधा क्या है, माली और मालिन है। अब कहते हैं मोहन छवि रसखनी लखी अब दृग अपने नाही। मतलब यह, यह राधा कहता है, राधा के स्वर में रसखान जी कहते हैं कि मोहन, मोहन किनको कहा जाता है कि मन को मोहने वाला को श्री कृष्ण कहा गया है। कहता है उनकी छवि, कहता है उनकी छवि अर्थात उनकी छवि जो मेरे नेत्रों में, जो मेरे हृदय में उतरी है, उतरने के बाद वह अब मेरे नहीं है, उन पर किनका अधिकार हो गया है, श्री कृष्ण का अधिकार हो गया है। मतलब कि जो कृष्ण की जो छवि है, तो राधा कहती है कि कृष्ण को देखने के बाद क्या है, कृष्ण की छवि देखने के बाद उनकी जो, जो नेत्र हैं, जो मन है, अब वो उनके बस में नहीं है, बल्कि उन पे किनका अधिकार हो चुका है, श्री कृष्ण का अधिकार हो चुका है।
अब अगली पंक्ति है, अचे आवत धनुष जे छूटे छूटे सर से जाहे। मतलब जिस प्रकार धनुष से तीर छूटने के बाद धनुषधर का क्या है, जो जो तीर छोड़ते हैं उन पे उस तीर का क्या है, किसी प्रकार का नियंत्रण नहीं होता है। क्या है, नियंत्रण नहीं होता है। तीर एक बार निकलने के बाद वह तीर क्या है, कभी भी उनके पास नहीं आती है। तो ठीक उसी प्रकार क्या है कि रसखान कहते हैं कि जिस तरह तीर धनुष से छूटता है और तुरंत चला जाता है, ठीक उसी प्रकार जब से मेरे नैन ने, जब से मेरे मन ने, जब से मेरे हृदय ने श्री कृष्ण को, श्री कृष्ण को देखा है, मेरे नेत्र उनसे वापस नहीं आ पा रहे, वो उनके पास क्या है, टिक गए हैं। मेरे लाख कोशिश करने के बाद भी वो क्या है, वापस नहीं आ रहे हैं। अगली जो पंक्ति है, मोमन मानिक ले गया चित चोर नंद। अब देखिए राधा के माध्यम से, राधा के माध्यम से रसखान कहते हैं कि चित्त चोर, चित्त मतलब क्या है, जो मन को चुरा लेने वाले, जो कृष्ण है वो उनके मन रूपी, जो राधा के जो मन है, मन रूपी धन को क्या है, श्री कृष्ण चुरा ले गए हैं। क्या है, चुरा ले गए हैं। और अब वो उस मन के बिना, मतलब राधा कर रही हैं कि जो मेरा मन को कोई चोरी करके ले गया, अब उस मन के बिना मैं क्या करूं, क्या है, मैं क्या करूं, अर्थात जो प्रेम की जो बंधन में बंध चुकी है उस बंधन से राधा कैसे मुक्त हो। कहता अब बेमन मैं क्या करूं परी फेर के फंद, मतलब कि जो मेरा मन था उसे तो श्री कृष्ण ने चुरा लिया है और बिना मन के मैं अब क्या करूं। अब बेमन मतलब बिना मन के मैं क्या हूँ, श्री कृष्ण के जो प्रेम रूपी बंधन है उसमें क्या है, राधा बंध चुकी है। मतलब कह रहे हैं कि रसखान जी क्या है, रसखान जी क्या है, राधा, राधा के जो स्वर है उसमें रसखान कहते हैं कि अब मैं बिना मन के मैं क्या करूं, मैं किस फेर में पड़ चुकी हूं, मैं किस बंधन में पड़ चुकी हूं, मैं क्या कृष्ण के प्रेम के बंधन में फ में बंध चुकी हूं। और अगली पंक्ति है, कहती है प्रीतम नंद किशोर जा दिन में नैन लग्यो मन पावन चितचोर पलक ओट नहीं कर सको। कहते हैं प्रीतम रसखान का जो, जो, जो प्रीतम किनको है, जो प्रिय होते हैं, जो हम जिन्हें प्यार करते हैं उन्हें क्या कहते हैं, प्रीतम कहते हैं। तो प्रीतम कौन है, तो श्री कृष्ण है। तो रसखान श्री कृष्ण कहते हैं जिस दिन से मैंने, कहता है जिस दिन से मैंने, कहता है जा दिन, जिस दिन से मैंने उन्हें देखा है, मेरा मन, मेरा हृदय, मेरे नेत्र सब आपका हो गया है, सब आपने क्या है, ले लिया है। अगली जो पंक्ति है, मन पावन चितचोर पलक ओट नहीं करे सकूं। और राधा के लिए क्या कर रहे हैं, राधा के स्वर में फिर रसखान कहते हैं कि कृष्ण कहता है कहते हैं कि अब मेरे नेत्र अब उन्हें ढूंढ रहे हैं। क्या जो नेत्र है मेरे, जो राधा के जो नेत्र हैं वह किन्हें ढूंढ रहे हैं? श्री कृष्ण को ढूंढ रहे हैं। वह एक पल के लिए भी, क्या है, वह एक पल के लिए भी बंद नहीं होना चाहते हैं। उन्हें ये डर है कि अगर एक पल के लिए भी मेरा नेत्र बंद होगा तो श्री कृष्ण क्या होंगे, आकर चले जाएंगे, उन्हें वो देख नहीं पाएगी। अर्थात एक बार ध्यान देंगे फिर से, कहते हैं राधा के स्वर में क्या है, जो लास्ट पंक्ति है, राधा के स्वर में रसखान कहते हैं कि जिस दिन से मैंने, जिस दिन से मैंने प्रिय श्री कृष्ण से आंख लगी है, जिन्हें मतलब श्री कृष्ण से उनकी आंखें लगी हैं, मेरे मन में, कहता है मेरे मन में श्री कृष्ण क्या है, एकदम से बस गए हैं। मैं कितना भी चाहूँ वह मैं उन्हें निकाल नहीं सकती हूँ। मैं पलकों की ओट में, क्या है कि मतलब आंख खोल के उनके इंतजार में, इंतजार की ओट में नहीं रह सकती। मतलब उनके लिए हमेशा क्या है, मेरा मन कहीं और नहीं लगेगा और मैं उन्हें नहीं देख पाऊंगी। अगर उनका आँख कुछ देर के लिए भी, जिसे कहते हैं पलक ओट नहीं कर सको, मतलब जो पलक है उसको ज-, मतलब, ए, झपका भी नहीं सकती। उन्हें डर है कि मैं पलक झपकाऊंगी तो श्री कृष्ण क्या होंगे, चले जाएंगे। तो यह देखिए प्रेम आई का, प्रेम अयनी श्री राधिका का जो पहला भाग है ये खत्म हो गया है। अगले भाग में हम पढ़ेंगे किरल के गुंजन ऊपर वारो, इसके बारे में। तो अगर इन पंक्तियों में किसी भी प्रकार का डाउट हो, किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो तो वो हमें ज़रूर कहेंगे। धन्यवाद। एक बार फिर से, एक बार मैं फिर से बता देना चाहता हूँ इस पंक्तियों में क्या है। इसे प्रेम अयनी श्री राधिका प्रेम बरनंद, मतलब राधा कह रही हैं कि राधा क्या है, प्रेम की खजाना है। तो श्री कृष्ण क्या है, उस प्रेम के रूप हैं, रंग है। जिन्होंने प्रेम की गहराई को समझा है उसे क्या है, प्रेम के सच्चे अर्थ को पता चला है। प्रेम रूपी का दूसरी पंक्ति में क्या है, तो कहते हैं कि प्रेम रूपी जो वाटिका है, जो उपवन है, उसकी राधा और कृष्ण क्या है, माली और मालिनी है। क्यों? क्योंकि उन्होंने प्रेम रूपी जो बंधन है उसे सींचा है, उसे संवारा है, उसकी देखभाल की है। फिर कहते हैं कि मोहन छवि रसखान लही अब दृग अपने नाही, कि जब से कहते हैं, जब से राधा ने श्री कृष्ण को देखा है, जब से राधा ने श्री कृष्ण को देखा है तब से उनका मन, उनका नेत्र उनके बस में नहीं है, बल्कि किनके बस में हो गया है, श्री कृष्ण के बस में जा चुका है। ठीक उसी तरह, किस, किस तरह, ठीक उसी तरह जिस तरह धनुष से तीर छूटने पर, क्या है, जिस तरह धनुष से तीर छूटने पर तीर क्या होता है, अपने निशाने पर लगने का वो वापस नहीं आता है, ठीक उसी प्रकार जब राधा की जो नजरें हैं, जो मन है, जो हृदय जो श्री कृष्ण से लगा है, तो उस पर से उसका क्या है, नियंत्रण एकदम से खत्म हो गया है। वह अब श्री कृष्ण के पास चला गया है। कितनी कोशिश करने के बाद भी उनके वापस नहीं आता है।
वो मन मानिक ले गए चितचोर नंद। कहता है जो राधा कह रही हैं कि जो मेरा मन श्री कृष्ण ले गए हैं, अब मैं बिना मन के मैं क्या करूं, अब बेमन मैं क्या करूं परी फेर के फंद। मतलब अब मैं क्या है, एक प्रेम रूपी मतलब अर्थात प्रेम के फंद में, मतलब श्री कृष्ण के प्रेम के फंद में क्या है, राधा बन चुकी है। प्रीतम नंद किशोर जा दिन में नैन नैनी लगाए, मतलब कि प्रिय, मतलब प्रीतम मतलब क्या है, प्रिय, प्रिय जिसने श्री कृष्ण के को देखा है, जब से श्री कृष्ण को उन्होंने देखा है तब से ही उनके नेत्र उनके क्या है, बस में नहीं है। सब कुछ उनका जितना भी मन तन सब है, सब कृष्ण ने ले लिया। कहता है मन पावन चिचोर पलक ओट नहीं करे। जब से राधा ने श्री कृष्ण को क्या है, जब से जब से राधा ने श्री कृष्ण श्री कृष्ण के को ढूंढा है, जब से राधा के नेत्र ने श्री कृष्ण को ढूंढा है, तब से वह क्या है कि उनकी शरण में रह गया है, या उनकी क्या है कि चितचोर श्री कृष्ण उनके नेत्र में बस गए हैं, उनके हृदय में बस गए हैं। उनकी जो पलक है वह हमेशा श्री कृष्ण को ढूंढती रहती है और एक पल के लिए क्या है, एक पल के लिए वो अपनी पलकों को नहीं, नहीं बंद करती है, इसलिए कि अगर पलक बंद करेंगे तो श्री कृष्ण आकर कहीं उनसे क्या है कि विमुख ना हो जाए, वो उनको कहीं देख ना पाए कि वह किसी क्षण आएंगे तो हर क्षण के लिए वह क्या है, वह अपनी आंखों को खोलकर रखी हुई हैं। चलिए धन्यवाद।